Rajasthan के सियासी घटनाक्रम को लेकर सूबे का सियासी माहौल पहले ही गरमाया हुआ है, तो वहीं पूरी कांग्रेस ब्रिगेड ने भी विरोधियों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जी हां, कांग्रेस के स्पीक अप इंडिया नाम से चलाए जा रहे अभियान में अब Rajasthan मामले को लेकर Rahul Gandhi ने बीजेपी को घेरा है। साथ ही जनता से लोकतंत्र की हिफाजत के लिए आवाज उठाने की अपील की है। एक रिपोर्ट देखिए।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और केरल के वायनाड से सांसद Rahul Gandhi कोरोना के बढ़ते मामले से लेकर चीन की हिमाकत और अर्थव्यवस्था से लेकर लोकतंत्र के मुद्दे पर बीजेपी को आड़े हाथों लेने से नहीं चूकते। इसी कड़ी में आज एक बार फिर Rahul Gandhi ने बीजेपी को घेरा है। आज Rahul Gandhi ने देश की जनता से एकजुट होने की अपील की है। राहुल ने ट्वीट कर कहा, आइए एकजुट होकर लोकतंत्र की रक्षा के लिए आवाज उठाएँ। भारत का लोकतंत्र संविधान के आधार पर जनता की आवाज से चलेगा। बीजेपी के छल कपट के षड्यंत्र को नकार कर देश की जनता लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करेगी। अपने ट्वीट में उन्होंने SpeakUpForDemocracy hashtag का इस्तेमाल किया। इसके साथ ही उन्होंने एक वीडियो साझा किया है। SpeakUpForDemocracy में Rahul Gandhi ने Rajasthan घटनाक्रम पर ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने कहा कि धनबल के दम पर Rajasthan में कांग्रेस की सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले Rajasthan मामले पर उन्होंने बीजेपी को घेरते हुए कहा था कि Rajasthan के 8 करोड़ लोगों का अपमान किया जा रहा है। राज्यपाल महोदय को विधानसभा सत्र बुलाना चाहिए ताकि सच्चाई देश के सामने आए। आपको बता दें कि Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने शनिवार देर रात 31 जुलाई से विधानसभा सत्र बुलाने का नया प्रस्ताव राज्यपाल कलराज मिश्र को भेजा है। बताया जा रहा है कि इसमें कहा गया है कि वो कोरोना पर विशेष चर्चा करना चाहते हैं और छह बिल पेश कराना चाहते हैं, इसलिए सत्र जल्द बुलाया जाए। हालाँकि प्रस्ताव में बहुमत साबित करने का कोई जिक्र नहीं है। दरअसल राज्यपाल भी सरकार से ही पूछ रहे थे कि आखिर वो विधानसभा सत्र क्यों बुलाना चाहती है और उनका एजेंडा क्या है, जिसके बाद सीएम गहलोत ने नया प्रस्ताव राज्यपाल को भेजा है। अब राज्यपाल इस पर क्या फैसला लेते हैं ये तो वक्त बताएगा, लेकिन उससे पहले कांग्रेस के तीखे शब्द बाण पर बीजेपी क्या प्रतिक्रिया देती है ये भी देखना होगा। DBLIVE ki report.